चिमनी के गुंबद में जो है कि काफ़ी ज़ोर से काफ़ी तेज़ जो है कि धमाका हुआ, जिसमें जो है कि धमाका होने के बाद जब चिमनी का गुंबद नीचे गिरा उस समय एक यहाँ के मुंशी हैं, उनकी घटनास्थल पर ही मौत हो गई।
मार्केट गए रहनी हमनी के मार्केट में आवाज़ सब कुछ मिल गया
एजा से बरौली लगभग कौ किलोमीटर बा?
करीबन डेढ़ किलोमीटर पड़ जाई।
तो ये आवाज़ डेढ़ किलोमीटर ला सुनौए यानी खूब तेज आवाज़ भइल बा एजा।
हाँ हाँ आवाज़ तेज भइल बा।
अभी चिमनी गरमावे खातिर आग लगावल गइल रहल अभी ईटा में ना लगावल रहल।
चिमनी गरम कइल जात रहे तल ही ब्लास्ट हो गई।
हाँ हाँ।
कभी इस प्रकार के घटना देखे हैं?
नहीं आज आज तक ऐसा ऐसा घटना तो कभी देखे ही नहीं हम लोग।
पहली बार देख रहे हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं Jhalko Gopalganj. इस वक्त हम गोपालगंज जिले के बरौली थाना क्षेत्र के रतन सराय nawada parsauni में पहुंचे हुए हैं और आप सभी को बता दें कि यहाँ पे एक चिमनी के फुकाई का काम चल रहा था और यहाँ पे तमाम तरह के जो है कि व्यवस्था किए गए थे। चिमनी फुकाई के दौरान जो भी यहाँ पे ज़रूरत की चीज़ें थी सभी चीज़ों का यहाँ पे प्रबंध कर लिया गया था। मैं आपको बता दूं कि चिमनी में जो है कि इसके म्यानी में ईंटों का जो है कि लगा करके इसको पूरा लेप लगा दिया गया था ताकि इसका जो है कि फुकाई का काम चालू किया जा सके। लेकिन मैं आपको बता दूं कि कल शाम के दिन लगभग ढाई और तीन बजे के बीच में जैसे ही इस चिमनी के म्यानी में आग लगाया गया, वैसे ही इस चिमनी के गुंबद में जो है कि काफ़ी ज़ोर से काफ़ी तेज़ जो है कि धमाका हुआ, जिसमें जो है कि धमाका होने के बाद जब चिमनी का गुंबद नीचे गिरा उस समय एक यहाँ के मुंशी हैं, उनकी घटनास्थल पर ही मौत हो गई और यहाँ पे चार से पाँच ऐसे कारीगर थे जो कि फोरमैन के पोस्ट पे यहाँ पे कार्यरत थे, उनकी जो है कि काफ़ी सीरियस जो है कि चोट लगा है। मैं आपको बता दूं कि हमारे पीछे चिमनी का गुंबद आप लोग देख सकते होंगे, कितना भयावह वह दृश्य रहा होगा जिस समय यह गुंबद जो है कि ब्लास्ट किया होगा। यहाँ पे जो कैमरा के पीछे गांव के लोग, अगल बगल के लोग बता रहे थे कि जिस समय यहाँ पे ब्लास्ट हुआ उस समय काफ़ी ज़ोर से धमाका हुआ और इसका जो आवाज़ है कई किलोमीटर दूर तक सुनाई दिया। मैं आपको बता दूं कि इसका जो गुंबद है पूरी तरह से दरक चुका है, इसमें दरारें आ चुकी है। अभी भी इसका जो हाइट है वो लगभग सौ फीट से ज़्यादा है और ये कभी भी गिर सकता है, इस पे भरोसा नहीं किया जा सकता है। मैं आपको बता दूं कि इसके बगल में देखिए कितने सारे ईंट बिखरे पड़े हैं। हमारे बगल में ये छोटा छोटा जो होल देख रहे हैं, ये जो भी होल है ना, ये म्यानी का होल है। इसी के बल पे जो है कि म्यानी में आग लगाया जाता है और इसी के जो है कि अंदर से आना जाना लोगों का लगा रहता है और इसी में आग लगा करके उसके बाद से ईंट का पकाई का काम चलता है। अभी हमारा साथ ये चिमनी पर काम करे वाला कारीगर और मजदूर कुछ हमारा साथ मौजूद बालो, ये लोग से बात कर जाई कल अचानक ये सब घटना कैसे हो गए। चाचा कल आप एजा रही कि ना?
कल हम ना नहीं जा मार्केट गए रहनी हमनी के मार्केट में आवाज़ सब कुछ मिल गया आवाज़ ढाई बजे करीबन।
कौ बजे घटना भुए? ढाई बजे के आसपास। ओबरा रुआ मार्केट में रही?
हाँ बरौली।
कौना मार्केट में? एजा से बरौली लगभग कौ किलोमीटर बा?
करीबन डेढ़ किलोमीटर पड़ जाई।
तो ये आवाज़ डेढ़ किलोमीटर ला सुनौए यानी खूब तेज आवाज़ भइल बा एजा।
हाँ हाँ आवाज़ तेज भइल बा।
कहाँ के रहे वाला आप हैं?
पश्चिमी चंपारण bihar बाघा क्षेत्र में चिउटा थाना पड़ेगा।
अच्छा, मैंने बगहा के तरफ का हैं आप।
हाँ, बाघा के से और उत्तर साइड में है, चिउटा थाना भी है, चिउटा गांव भी मेरा है।
वजह से लगभग तो बहुत आदमी आप लोग होखे भैया।
ये सब आदमी वहीं के हैं, एक ही गांव के हैं सब।
अभी ई बताई, मान ली चिमनी ध्वस्त हो गई, अब एक बनावे में महीना भी लग सकला, दो चार महीना का समय लागी। अभी आप लोग इनके कमाए खातिर जा रहे हैं, रोजी रोटी केना चली अब?
अगर कंपनी चाहेगा तो इसमें रोजी दे सकते हैं, नहीं तो हमको छुट्टी दे देंगे घर से।
तो चिमनी वाले क्षेत्र में आप लगभग कितने सालों से काम कर रहे हैं?
करीबन हो ही गया दस बारह, दस पंद्रह साल से।
चिमनी के लाइन में काम करते हैं।
हाँ।
कभी इस प्रकार की घटना देखे हैं?
नहीं, आज आज तक ये ऐसे घटना तो कभी देखे ही नहीं हम लोग, ना सुनने में आया था ना देखने में आया था।
पहली बार देख रहे हैं। सुने थे कभी? अभी चिमनी के घर के को वहाँ के कोई सदस्य, मालिक वाले घर के यहाँ यहाँ पे कोई है कि नहीं अभी?
नहीं, अभी नहीं है, क्योंकि लाश जो कल ले गए हैं वो आज फूकेगा सब।
तो सब उसका अंतिम संस्कार सब आज होगा।
अंतिम संस्कार अभी होने वाला है।
अ, का नाम पड़ी आपके?
विकास शीशम के
कहाँ कराए वाला है? का देखाइल बनी जा?
चिमनी ढहल हो गए।
कबो ऐसा घटना देखले रहनी है?
ना सर,
अच्छा ये बताइए, बरौली क्षेत्र में बहुत सारा चिमनी बा जना में ईटा पकावल जाला, तो औरी कोनो चिमनी में तो कबो ऐसा घटना नहीं भइल?
नहीं देखे हम।
अच्छा ये बताई कि आ, एजा लगभग को आदमी के मृत्यु भइल बा?
एक आमदी के
एक आदमी का। लगभग को आदमी जख्मी बा?
दो आमदी।
दो आदमी। सब बाहर कराए वाला हलो।
हम्म, वो दो आमदी बाहर के है।
अभी ये समय चिमनी पर चिमनी के घर के केहू मौजूद नहीं है मालिक?
नहीं है।
सब अपना अपना काम में लागल है घर है।
हाँ हाँ
आ जेकर मौत भइल बा उ घर ही करल है उनका।
हाँ हाँ
ये बताई कि हमें ईटा पकावे के काम तो शुरू हो गइल होई, ओई बेर आग लगावल जात रहे एमे,
हाँ शुरू भई रहल। हम्म हम्म अभी चिमनी गरमावे खातिर आग लगावल गइल रहल, अभी ईटा में ना लगावल रहल।
चिमनी गरम कइल जात रहे अभी तल ही ब्लास्ट हो गइल।
हाँ हाँ
अच्छा आ, एजा पुलिस आई रहे
हम्म, पुलिस एक घंटे के बाद हुए।
तो बॉडी गॉडी के सब लेकर चल गए।
नहीं लगा।
अभी हम चिमनी के दूसरे छोर के तरफ आ चुके हैं और आप सभी को दिखाने वाले हैं कि यहाँ का जो मंजर है कितना भयावह यहाँ का मंजर है, काफ़ी डरावना दृश्य है। आप हमारे पीछे देख सकते हैं ये मयानी है जिसमें जो है कि ईंटों को रखा जाता है, साजा जाता है और इसी के अंदर जो है कि आग लगा करके इसको पकाया जाता है। यहाँ पे जो भी आ रहा है सब कुछ देख करके दंग रह जा रहा है, सब कुछ देख करके डर जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो ईंट बिखरा हुआ है आप लोग देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा यहाँ पे ईंट यहाँ पे बिखरा हुआ है और जो चिमनी का गुम्बद है वो कितने बुरी तरह से जो है कि क्षतिग्रस्त हुआ है। जो है कि एक तरह से एक साइड से जो है कि इसमें ईंट को सजाया जाता है। आप लोग देख सकते हैं बगल में यहाँ पे कच्ची ईंटें जो है कि लगा दिया गया है और इसी में आग लगा करके एक साइड से इसको पका करके निकाला जाता है और फिर दूसरी साइड से इस ईंट को इसमें सजाया जाता है। जहाँ तक इसमें जानकारी मिली थी कि यहाँ का ये जो चिमनी है इसके अ, म्यानी में नौ लाख ईंट एक बार में पकाया जा सकता था और जो है कि नौ लाख ईंट को पकाने में पूरे एक महीना तक इस चिमनी को जलाया जाएगा, तब जा कर के नौ लाख ईंटें जो है कि बन करके तैयार होगी। और मैं आपको बता दूं कि इस तरह का दृश्य जो है कि शायद ही किसी एरिया में, किसी क्षेत्र में देखने को मिलेगा। हमारे पीछे जो होल देख रहे हैं, इसी होल में जो है कि आग लगाया जाता है और उसके बाद से जब पूरी तरह से म्यानी जो है कि गर्म हो जाता है, जब आग पकड़ लेता है, उसके बाद से जो है कि ईंट पकना शुरू हो जाता है। इसमें तमाम तरह की लकड़ियाँ, इसमें तमाम तरह के जो है कि कोयले, हर तरह के यहाँ ज्वलनशील पदार्थ इसमें डाले जाते हैं ताकि जो है कि आग अच्छा से पकड़ ले।
और जो है कि ईंट को पकाया जा सके। उसके बाद से ईंट को निकाल करके उसके बाद से मार्केट में बेचा जाता है। मैं आपको बता दूं कि इस चिमनी के टूटने से, ब्लास्ट होने से इतना ज़्यादा कंपनी मालिक को, ठेकेदार मालिक को नुकसान हुआ है कि वो जो है कि एकदम पूरी तरह से चरमरा गए हैं। अब उनको जो है कि इसमें जो ईंट साजा गया है उसको निकाल करके उसके बाद से इस चिमनी को गिरवा करके उसके बाद से फिर से इस चिमनी को तैयार किया जाएगा और इसमें बहुत सारे यानी लगभग देखा जाए तो करोड़ों रुपये का खर्च आएगा। और अभी जो है कि चिमनी मालिक के घर का कोई भी सदस्य यहाँ पे मौजूद नहीं है। अभी हमरा साथे बगल के गांव के एगो नागरिक हमरा साथे मौजूद बनी, यहाँ से बात कल जाई कि चिमनी काल कौ बजे ब्लास्ट के हुए और ब्लास्ट कैला के मुख्य वजह का रहुए और ये कहाँ से देखे खातिर ये चिमनी के आइल बनी। चाचा का नाम पड़ी आपके?
सुरेंद्र कुशवाहा।
कहाँ से आइल बनी देखे?
सलोना से।
ये बताई कब वो आपके भी उम्र लगभग साठ सत्तर साल हो गई, कब ऐसा घटना देखले रहनी है?
ना।
कब ना देखले रहनी है?
ना।
अच्छा ये बताई कौ बजे के आसपास ये भड़क हुए?
तीन बजे के आसपास।
को आदमी मरल बा एमे?
एक आदमी।
जख्मी को आदमी भइल बा?
दो आदमी।
सबे जहाँ तक जानकारी मिलल हुआ अयोध्या के रहे वाला हलो, उत्तर प्रदेश के फैजाबाद अयोध्या के रहे वाला हलो।
हाँ फैजाबाद के।
ये बताई कि आ, एमे ईंट पकावे के कार्य शुरू होत रहुए, आ खाना के भी प्रबंध कइल गई रहुए।
हाँ।
ए बेरा का देखे आइल बनी?
हम आइल नहीं गए नहीं है फुलवरिया गाँव में।
अच्छा।
तो इधर रुक गए नहीं थोड़ा देर।
देखल जाओ केना भड़कल बा, पूरा तो एकदम चरमरा गइल बा। मान ली कि अब तो ईंट पूरा निकाले के पड़ी फिर से, फिर से चिमनी खड़ा होई।
हाँ फिर सब नया कारोबार कारोबार करे के पड़ी नया सब शुरू करे के पड़ी सब।